हेलो फ्रेंड्स आज आप लोगों को यहां पर हम बताने वाले हैं कि बिहार स्कूल एक्जामिनेशन बोर्ड का रेजिस्टेशन चवरा है 2021 से 23 सेशन का ठीक है तो यह रेजिस्टेशन फॉर्म है और इस रेजिस्टेशन फॉर्म को काफी सुध तरीके से भढ़ना पड़ता है और यदि आप इसमें थोरा सा भी गलती किजेगा तो फिर आपको परिशानी हो सकती है ठीक है तो चलिए आप लोगों को हम फॉर्म भढ़ने के लिए बहुत ही अच्छे तरीके से सिखाते हैं ताकि कम से कम गलती हो सके नगन गलती हो सके यानि गलती बिलकुल नहीं हो ठीक है तो सबसे पहले देखे एक नंबर खाता है कि कैटेगरी कैटेगरी क्या होगा आप यदि रेगुलर हैं तो आप रेगुलर मारिएगा आप यदि प्राइविट हैं तो आप प्राइविट मारिएगा तो चलिए हम यहां रेगुलर मार के दिखाते हैं उसके बाद य इसे देखेंगे स्कूल का कोड यहाँ पर स्कूल का कोड मान के चलिए कि यहाँ पर 93-0-2-4 ठीक है इस तरह से आप कोड फड़ दिजेगा स्कूल का नाम है माना की चलिए पलस 2 ठीक है पलस 2 RHS ठीक है RHS कुछ भी जो भी आपका नाम है चाहे यहाँ पर Katihaar ठीक है कुछे भर दिजे उसके बाद क्या कर रहा है कि Sub-Divison Sub-Division मान के चलिए कि Katihaar है ठीक है उसके बाद क्या है District Name District Name में मान के चलिए फिर Katihaar है तो Katihaar लिग दिए ठीक है अब क्या है कि यहाँ पर है Students Name माना की student's name है करन K-A-R-A-N ठीक है एक box खाली करेंगे छोड़ देंगे फिर यहां लिखेंगे K-U-M-A-R कुमार ठीक है यहां एक box खाली छोड़ेंगे S-I-N-G-H यह सिंग हो गया अब कहरा है क्या student's name इन हिंदी तो यहां लिखेंगे करन ठीक है कुमार सी यह हम लिख दिये ठीक है उसके बाद कहरा है mother's name मान लिजे mother's name है G-E-T-A-G-E-T-A ठीक है गीता देवी एक box खाली छोड़ेंगे फिर यहां पे लिख देंगे ठीक है अब क्या कहरा है mother's name Gita देवी यहां पे अब हिंदी में लिखना है तो यह Gita देवी यह clear हो गया अब क्या कहरा है father's name father's name मान के चलिए कि यदि रहेगा शुरेंद्र S-U-R-E-N D-R-A शुरेंद्र सुरेंद्र सींग S-I-N-G-H आपको यह समझाना है कि यह सुरेंद्र लिख रहे है तो इसमें एक box को खाली छोड़ देँगे फिर S-I-N लिखेंगे ठीक है अब फिर यहां पर लिख देँगे सुरेंद्र सींग हिंदी में सुरेंद्र सींग यह लिख दिए अब यहां पर लिखना है date of birth ठीक है क्या लिखना है डेट और बर्थ मान के चलिए कि पंदरा फरवरी पंदरा दो हजार तीन ये लिख दिए ठीक है अब मेर्टिंग कहां से पास किये हैं मेर्टिंग बैए से पास किये होगे तो आप सीवसी बूर्ड का नाम लिखे है उसके बाद मेर्टिंग क्लास रोल कोड अब यदि रोल कौड हो तेरह डबल जीरो पांच ठीक है आप रोल नमबर ये देखिए ये एक आपको बताया जा रहा है कि कोई भी ये कोई परफेक्ट नहीं है आपके स्कूल का जो है आप उसको लिखिएगा ठीक है रोल नमबर है मान के चलिए दो सो ग्यारा चालिस पचास ये इतना रोल नमबर हो सकता है या जो भी हो सकता है यहाँ 2021 ठीक है चलिए तो आप यहाँ डोल कोड लिखिएगा जिस स्कूल से आप में ठीक पास किये हैं जो रोल नमबर है आपका वो रोल नमबर लिखिएगा फिर कौन साल में पास किये हैं लिखिएगा आप मेल हैं तो मेल के सामने ठीक लगाईए यदि आप इबी सी है तो इबी सी के सामने ठीक लगाईए यदि आप दिब्यांग है तो एस लगाईए यदि आप दिब्यांग नहीं है तो नो लगाईए उसके बाद नेशनलिटी का मतलब होता है आप किस देश के नागरिक हैं तो इंडिया के हैं तो इंडियन लगाईएगा इंडिया के हैं तो क्या लगाईएगा इंडियन के सामने आप टिक किजेगा ठीक है उसके बाद देखेगा उसके बाद देखेगा आप रिलिजियन एदि हिंदू है तो हिंदू के सामने टिक 5 3 2 9 यानि कि देखिए आपका जो मोबाइल नमबर है मोबाइल नमबर यहां पर डाल दिजिए यहां पर email address मान लीजिए कि आपका है current के यह r an currency ठेक है इस mall में होता है इसको आप याद रखेगा currency उसके बाद 45 at the rate of gmail.com ठीक है यह box में लिखिएगा उसके बाद चलिए यह ज़िए आपका खरा है आधार आधार लिखिए 95 ठीक है पंचानबे 62 35 45 44 और 29 ठीक है जो भी आधार नमबर आपका है आप उस आधार नमबर को लिख दीजिएगा ठीक है उसके बाद देखें एड्रेस एड्रेस जैसे 8 प्लस पोस्ट प्लस प्यस चाहे जो भी है आप गाओं का नाम लिखे पोस्ट लिखे प्यस लिखे माना कि हम यह कटिहार का बता रहे तो 8 प्लस पोस्ट प्लस प्यस यह आप क्या लिखे ये कर्टिहार लिखिए ठीक है ये किलियर हो गया उसके बाद चलिए पीन नमबर 8543105 अब जो भी आपका पीन नमबर है उसको लिख दीजिए ठीक है अब मेरिट आप साधी सुदा है तो मेरिड लिखे साधी सुदा नहीं है तो अनमेरिड मेरिट लगा दीजिए अब यहां ओप बेंगे एकाउंट नीम लीगएगा इकाउंंट नेम चलिए यदि आप एकाउंट नेम है एकाउंट नमबर है अब लिखए डाइस आन बै-न-बै डॉबल जीरो ठिक है फिर डवल जीरो वन चकिन थिरी त्री थरी फूर ठिक है आप यंग और नमबर मानके कोड़ सुरी यहां पर क्या लिएगा बैंक बैंके अण ब्रांच नेम गति नेम मुगा पिठ नहीं हो गतिर्फ नेम हो गया आप खटिहार लिघिए किये लीग है ॲिखई यह लिख दीजिए, उसके आप यहाँ पर है कि कोई भी दो पहचान लिखना है, क्या लिखना है, दो पहचान लिखना है, दो पहचान जैसे a mole on the, a mole on the right, right hand, ठेक है, right hand, उसके बाद एक कट मार्क, cut mark, ठेक है, cut mark on the, cut mark on the, on the left hand, left hand, यह हो गया, अब यह कौन सा भासा में आपको उतर देना है, आप हिंदी में दीजेगा, तो हिंदी में ठीक कर दीजे, अब इस पार में क्या बच गया मेरा, इस पार में देखेगा, यहाँ पर देखेगा student signature, signature हमेशा याद रिखेगा, वो capital letter में नहीं होता है, यानि कि सुरू का letter capital होता है, K-A-R-A-N, करन, ठीक है, करन, कुमार, बॉक्स में लिखना है, C-A-S-I-N-G-S, ठीक है, यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर एक photo चिपकाना है, photo के just नीचे क्या करना है, आपको signature मार देना है, तो इस पार जो है, इस पार का काम हमारा, बिल्कुल clear हो गिया, complete हो गिया, ठीक है, इस पार का काम, बिल्कुल complete हो गिया, अब हम लोग इस पार देखते हैं, subject details भड़ते हैं, देखें, यह जो आप क्या ले सकते हैं, यदि उर्दू, नो इंगी student उर्दू ले सकते हैं, English ले सकते हैं, Hindi ले सकते हैं, मैथली ले सकते हैं, संसिक्रित ले सकते हैं, उसके बाद प्राकृत ले सकते हैं, मगही लिख सकते हैं, ले सकते हैं, भोजबूरी ले सकते हैं, अरेबिक ले सकते है उसके बाद आपका यदि कोई सा सब्जेक्ट है, कौन कौन सब्जेक्ट है, तीन में सब्जेक्ट होता है, जैसे आपने यदि होम साइंस लिया, होम साइंस में टीक लगा दीजिए, हिस्ट्री लिया है, हिस्ट्री में टीक लगा दीजिए, उसके बाद जोगराफी लिया है signature of parent or guardian यहाँ पर जो है आप guardian का signature करवा सकते हैं यहाँ आपको अपने से लिखना होगा हिंदी में signature कीजिए जैसे करन कुमार सीम ठेक है यहाँ इंगलिस में करन कुमार सीम यह हो गया ठेक है अब यहाँ पर बस आपका काम सकम हो गया फिर यहाँ पर आप गारजन से signature करवा दीजिए गारजन से signature करवा दीजिए जैसे गारजन सुरेंदर है तो वो कर सकते हैं अपना जैसा भी signature करते हैं ठेक है ठेक है वो गारजन से करवा दीजिए तो इस परकार से यह आपका form error free हो जाएगा ठीक है आप आसानी सीख कर सकते हैं फिर से एक बार समझा देते हैं लिटरली यहां कटेगरी के सामने regular में हैं तो regular में लगाईएगा अब private है तो private लगाईएगा फिर college का code लगाईएगा फिर college का नाम लिखेगा सब division name लिखेगा district name लिखेगा students name लिखेगा और हमेशा याद रखे students name जैसे करन कुमार सिंग है तो इसमें क्या है करन के बाद एक box खाली छोड़ देना है फिर कुमार लिखना है फिर एक box खाली छोड़ना है फिर सिंग लिख देना है ठीक है उसके बाद हिंदी में करन कुमा आधार क्या सकता है ठीक है लेकिन आपका जो स्कूल लिविंग सर्टिकेट है जो शाथ क्लास यह आठ क्लास पास करके नौ क्लास में आये थे वो वाला इसमें भडियेगा ठीक है उसी को बेसिक मानियेगा ठीक है उसके में अगर हैं आप दिब्यांग तो आप एसमें टिक लगाईएगा नेशनालिटी यहाँ है इंडियन तो इंडियन लिख दिजेगा रिलिजियन में टिक लगा दिजेगा मुबाइल नमबर दे दिजेगा इमेल आईडी लिख दिजेगा आधार नमबर यहाँ पे लिख दिजेगा और एड़ेस में गाउं लिखेगा पोस्ट ओफिस लिखेगा उसके बाद फिर आप जो है ठाना लिखेगा ठीक है उसके ब्लॉक लिख दीजेगा तो अच्छा है भाया लिख दीजेगा फिर जो है पी नमबर लिख दीजेगा फिर एहां पर मेरेट अनमेरेट मांग रहा है तो आप अनमेरेट है तो अनमेरेट लिखेगा फिर बैंक अका का कटा का निशान हो सकता है, तील का चिन हो सकता है, या और किसी तरह का खाव का चिन हो सकता है, आप वो दो चिन शरीर में जहां भी है? आप उसको specify करके लिख दीजेगा, ठेक है? उसके बाद identification के मेडियम आप किस मेडियम में परिछा देना चाहते हैं आप वो लिग दीजेगा हिंदी और इंग्लिस इंग्लिस में देना चाहते हैं इंग्लिस में टिक किजेगा फिर यहां पर सब्जेक्ट देखेगा इंग्लिस हिंदी है तो एक यहां इंग्लिस लिजेगा तो यहां हिं 23 में से कोई एक पर टिक लगाना है और यहां जैसे 1, 2, 3, 4, 5, 5, 10, 10 में से कोई 3 पर टिक लगा देना है जो आपको पढड़ने में इंटेस्ट है इसमें आप इंटेस्टड है ठीक है उसके बाद देखें यह एडिस्नल आप ले भी सकते नहीं फिर यहां पर आप गार्जेन का signature कर विए, फिर यहां student का signature किजिए, student का signature हिंदी में किजिएगा, यहां English में किजिएगा, यह आपका complete हो गया, ठीक है, आप यदि इस तरह से भड़ते हैं, तो कहीं गलती आपका नहीं रहेगा, और यदि आप गलत कर देते हैं, तो निश्चित रूप से आपको परिशानी होगी आगे करेक्शन करना होगा और साथ ही साथ जानते हैं आपको फिर पटना भी पूर्ण्या भी दवट्सना पर सकता है ठीक है तो इस गल्टी करने से बचिए हर हाल में आप वीडियो को एक बार दोबर देख लीजिए पर यहां से समझ लीजिए फिर फाइनली अपना फॉर्म भड़ना स्टार्ट कीजिए चुकि यह रेजिस्ट्रेशन फॉर्म है इसी के आधार पर आपका सारा जो मार्कसित होगा फाइनल सर्टिपिकेट बनेगा रेजिस्ट्रेशन को बेसिक मान करके ही वो जेनरेट किया जाएगा ठीक है तो आप दो ब